नमस्कार दोस्तों यह है हमारे सीता फल का बगीचा जिसमें इंटर क्रॉफ के लिए हम तैयारी कर रहे हैं यह आप देख रहे हैं इंटर क्रॉफ में हम इस बार यहां चने की खेती लेने वाले हैं उसी के लिए यह तैयारी चल रही है पानी हमने कुछ समय पहले इसमें छोड़ा था अब जमीन में बतर आ गया है तो अब एक बख्खर लगा के हम एक कल्टिवेटर हम इसमें बॉनी करेंगे और यह पौदे आप देख सकते हैं यह लगवक एक साल के पौदे हैं प्रूबा घर्टव्षव्थट कि बतर बतरू़ें हमने यह बगीचा आठ वाई दस में लगाया हुआ है रोज से रोज की डिस्टेंस हमने दस फिट रखी है और पौदे से पौदे की डिस्टेंस हमने आठ फिट रखी है देखिए बतर की बाद एक उसमें मिटी कितनी सॉप्ट और मुलायम हो गई है देखिए क्ईयों है । क्शुँँँँचर्ण क्शुँँचर्ण क्शुँचर्ण क्वढर्ण क्षुचर्ण कि अध्यक्त की अनिया जीए कि अध्यक्त वर्व एक अध्यक्त की चिंग आध्यक्त यह जो सीता फल की वेराइटी है हमने नाकपुट से मंगवाई हुई है और इसका नाम एनेम के गोल्डन के नाम पर यह वेराइटी है जिसका फल अप्रोक्स आठसो से एक हजार ग्राम तक आता है हुआ है कि इनमें एक साल की ग्रोथ में हम बात करें तो इस टैम आप देखिए इनमें स्टैम की क्वालिटी हमारी क्या बोलती है यह देखिए यह स्टैम कि एक साल में बहुत अच्छी ग्रोथ हिनों ने ली है और यह फ्रूटिंग पर जैसा कि हमें जानकारी दी थी उनों ने नाकपुर में जिन से हमने यह पर्चेस किये थे पोधे की तीन साल में यह फ्रूटिंग हमारी जो है आने लगेगी इसमें हमने इसमें पूरा ड्रिफ सिस्टम लगाया हुआ है यह आप देखिएगा यह पूरा ड्रिफ के थुरू ही इसमें वाटर सप्लाई होता है लास्टियर हमने इस खेट में मसूर डाल लग दी मसूर इंटर क्रॉप के रूप में और इस बार हम यहां चला डाल रहे हैं अभी यहां कि यह जो आप खास देख रहे हैं इनकी निदाई गुडाई होगी अभी और इसमें हम खाद सप्लिमेंट के तौर पर इसमें खाद अभी हम देंगे यह पूरी सफाई होगी इनमें कि आगे हमारे हम्रूत का बगीचा जो कि हमने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया था वहां पर भी हम इंटर कॉप लेते हैं कि वह पगीचा हमारा हम्रूत का तयार है कि इस बार हमने आर्वेस्टिंग भी किया है उसकी अग्यूंग कि अग्यूंग